हेलो फ्रेंड वेल्कम तो यूरों चैनल डेली स्टॉक तो इस वीडियो के दर हम यहाँ पर बात कहने वाले ICICI Security और ICICI Bank का यहाँ पर जो है काइंड ओव मर्जर यहाँ पर हम जो एक तरह से कह सकते हैं तो उसके लिए यहाँ पर कंपनी ने जो है क्या डीटेल जो है आपर बाहर है उन सब चीजों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं तो यहाँ पर जो कंपनी ने डिक्लियर के अगर इस ICISA security जो है आपर मर्ज होने वाली ICISA bank के साथ में तो यहाँ पर of every share अगर आपके पास यहाँ पर ICISA security के 67 share sorry 100 share से तो उसके लिए आप जो है आप यहाँ पर eligible होंगे ICISA bank के 67 share माने कि यहाँ पर अगर आपके पास ICISA security के 100 share है current market price के सबसे देखते हैं तो उसका value होता है 61,390 का तो वो अगर आपके पास होंगे तो आप यहाँ पर eligible होंगे 67 share of ICISA bank अगर हम उसका यहाँ पर हम उसका value अगर हम देखते हैं तो वहाँ पर in total होता है 62,908 का तो यहाँ पर इन दोलो price band के अंदर भी यहाँ पर 500-800 रुपय का definitely जो है price का जो differentiation है वो यहाँ पर में देखने को मिल रहा है और यहाँ पर जो swap के जो ratio है वो 2.4% का as on the time fact जो है देखने को यहाँ पर मिल रहा है तो यहाँ पर question arise होता है कि easy है जो merger हो रहा है उसके लिए यहाँ पर हमें as a participant जो है यहाँ पर हमें भाग लेना चाहिए या फिर नहीं तो अगर आप यहाँ पर इस company के पहले शेयर ओल्डर नहीं हो इसे security के तो यहाँ पर हमें जो है फिर से 100 quantity 200 quantity आप यहाँ पर जो है एस जो टेफेक्ट देखने को नहीं मिल सकती हैं सो सजेस्ट तो यह करूँगा कि अगर आपके वास इस company पहले से share available हो एक अच्छी अच्छी price पर तो मेरे सबसे एक अच्छा सा participant यहाँ पर जो हमें आपके शेयर हो माई जो को सब्सक्राइब पर ना ना रुए हगा थैंक you